Hello friends, welcome to IFS। तो फ्रेंड्स देखो, आज हम यहाँ पे जुड़ गए हैं एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव चीज़ों के साथ, है ना। क्यों? देखो, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं व्हाट इज नैक। अब ये नैक जो है ना, आपने बहुत बार सुना होगा, जो फैकल्टी है, आपने सुना होगा कि यार नैक का कमेटी आ चुका है, नैक का काम है, है ना, बहुत सारी चीज़ें हमें जो है परफॉर्म करनी है। तो एग्जैक्टली वो नैक होता क्या है, और सबसे पहले देख लेते हैं इसका फुल फॉर्म क्या है। नैक अगर हम देखते हैं तो ये it is nothing but the National Assessment and Accreditation Council. Basically ये क्या है आपका, देखो इसका हर एक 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 वर्ड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। National Assessment and Accreditation Council, जो कि ऑटोनॉमस बॉडी है, जो कि क्या है, एक ऑटोनॉमस बॉडी है और इस्टेब्लिश करी गई है 1994, right, by the University Grants Commission of India to assess and credit. तो ये क्या करना है, असेस करने के लिए और एक्रेडिट करने के लिए of the institution of higher education in the country. तो अपने देश में, इंडिया में जितने भी सारे higher education institutions है, जितने भी सारे कॉलेजेस है, उन सारे कॉलेज को, इंस्टीट्यूशंस को, है ना, असेस करने के लिए, क्या करने के लिए, असेस करने के लिए, देखो ध्यान देना है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, क्या है, असेस करने के लिए और एक्रेडिट करने के लिए ये क्या किया जाएगा, वहां पे नैक जो है ये इंस्टीट्यूशन वहां पे काम करेगा, जो एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो कि यूजीसी द्वारा इस्टेब्लिश करी गई है। And it is an outcome of recommendation of the national national policy on education. ये क्या है, नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन जो है, जो एजुकेशन पे हर आ, एक डिकेड या फिर कुछ समय बाद जो एक higher education का जो डिपार्टमेंट है, एजुकेशन मिनिस्ट्री जो है, एक एजुकेशन पॉलिसी लेके आते हैं। उस एजुकेशन पॉलिसी द्वारा ये बताया गया है कि कोई कॉलेजेस जो है, कॉलेजेस जिस तरह का सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जिस तरह का कोर्स प्रोवाइड करते हैं, उसमें क्या इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, टीचर्स किस तरह के होने चाहिए, कौन से कौन से सर्विसेज प्रोवाइड करी जानी चाहिए, क्या स्कॉलरशिप दे सकते हैं, किस तरह का एग्जामिनेशन लेना चाहिए, किस तरह का आप इंटरेक्शन कर सकते हो, इंटरनेशनल लेवल पे कॉलेज किस तरह से उभर के आ सकता है, ये सारी चीजें आपको बताई गई है नैक में। और कॉलेज किस तरह से काम करता है उसको रेट करने के लिए, उसको रेटिंग देने के लिए, है ना, उसका इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटी कितना अच्छा है, एजुकेशनल कोर्सेज का वैरायटी क्या है, ये सारी चीजें देखी जाती है नैक द्वारा। ठीक है, तो चलो देखते हैं और क्या बता सकते हैं। देखो इंपॉर्टेंस क्या है, हम नैक का Accreditation, हर एक हायर इंस्टीट्यूशन को नैक का Accreditation लेना क्यों जरूरी है, नैक का हायर Accreditation लेना क्यों जरूरी है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं, it provide the basis for federal funding. अब यहाँ पे क्या होता है, हमें ये पता चलता है, नैक क्या बोल, बोलता है, नैक क्या कहता है कि अगर कोई कॉलेज है कितना अच्छे तरीके से फंड्स यूज़ करता है, कितने अच्छे तरीके से वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, कॉलेज को चला सकते हो, कौन से कोर्स ऑफर करना है, ये सारी चीज़ों के लिए जो फंडिंग लगती है, जैसे कि स्पोर्ट ग्राउंड बनाना है, जैसे कि लैब बनानी है, जैसे कि लाइब्रेरी बनानी है, जैसे कि कुछ इवेंट ऑर्गेनाइज करना है, तो कोई आ, कोई सेमिनार ऑर्गेनाइज करना है, तो इसमें जो पैसा लगेगा, जो कॉलेज को खर्चा आएगा, वो खर्चा जो है वो कहाँ से मिलेगा। तो अगर ये सेंट्रल गवर्नमेंट को पता है कि कॉलेज किस तरह से काम करता है, कॉलेज में क्या क्या रिक्वायरमेंट है, हम क्या क्या प्रोवाइड कर सकते हैं, कौन सी ऐसी इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज है जो कॉलेजेस के लिए रिक्वायर्ड है, और कॉलेज खुद की खुद उसकी चीज़ों के ऊपर किस तरह से काम कर रहा है, तो इसके लिए क्या होता है, फेडरल फंडिंग जो है जो आपका वहाँ पे आपको मिल जाएगा। सेकेंड ये है validates and institutional standards of quality. ये क्या कर देता है, वैलिडिटी देता है कि जो इंस्टीट्यूशन जो है उसका क्वालिटी जो ऑफ एजुकेशन है, क्वालिटी ऑफ जो सर्विस है, है ना, जो ऑफर करता है वो कितना क्वालिटी का है, वो वहां पे आप लोगों को दिख जाता है, वो होता है सेकेंड इंपॉर्टेंट। थर्ड है accredited degrees to better in job market. अभी ये जाहिर सी बात है, हम लाखों करोड़ों जो है, लाखों लाखों रुपया वहां पे गिनते हैं, लाखों रुपया वहां पे बह देते हैं, और वहां पे डिग्री पूरी होने के बाद हमें जॉब नहीं मिलता। ऐसा हो जाता है बहुत ज़्यादा। इंडिया में तो अनएम्प्लॉयमेंट इतना ज़्यादा है कि, कि वो स्किल ओरिएंटेड नहीं है, वो जॉब ओरिएंटेड नहीं है। और इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा, अगर अभी तक कोई कॉलेजेस जो है, अभी तक जो कि कॉलेजेस है जो कोर्सेज प्रोवाइड करते, अब उन लोगों ने इंटर्नशिप नाम का एक नया प्रोसीजर शुरू किया है। क्या किया है? इंटर्नशिप। क्या किया है? इंटर्नशिप। अब इंटर्नशिप से क्या होता है, जो एक जॉब करने के लिए, एक जॉब करने के लिए जो पर्टिकुलर स्किल सेट लगता है, वो स्किल सेट एक इंटर्नशिप में क्या किया जा सकता है, डेवलप किया जा सकता है। उस पर्सन को, उस स्टूडेंट को क्या किया जा सकता है, दिया जा सकता है, प्रोवाइड किया जा सकता है। तो उसके लिए आपका जो डिग्री है, जो आप जो दे रहे हैं, क्या उसके लिए एडमिशन करने के लिए कोई एग्जामिनेशन होनी चाहिए, क्या उसके लिए कोई प्लेसमेंट एग्जामिनेशन होनी चाहिए, क्या उसके लिए कोई जॉब मार्केट को आपको अप्लाई करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें बताई जाती है। और ये अगर होता है, ये अगर होता है तो उस पर्टिकुलर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन का क्या हो जाता है, रेटिंग बढ़ जाता है, क्वालिटी बढ़ जाता है। अगर समझो मैं आपको कोई कोर्स ऑफर कर रहा हूँ, अगर मैं आपको जॉब भी दे देता हूँ तो आपको लगेगा कि अगर मैं इसमें एडमिशन लेता हूँ तो मेरा फ्यूचर सिक्योर्ड है, है ना, तो इसलिए भी ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इनकरेजेस इंस्टीट्यूशनल सेल्फ इंप्रूवमेंट। अभी जैसे कि मैंने कहा कि लोग आपके इंस्टीट्यूशन में एडमिशन क्यों लेंगे, लोग आपके इंस्टीट्यूशन में एडमिशन क्यों लेंगे, एडमिशन तब लोग तभी लेंगे जब आपको लगेगा, जब आप आपने अच्छे से इंप्रूव करोगे, अच्छे कोर्स प्रोवाइड करोगे, अच्छे सर्विसेज प्रोवाइड करोगे, अच्छा एजुकेशन, अच्छा स्किल सेट, अच्छी ट्रेनिंग प्रोवाइड करोगे, तब जाके आपका इंप्रूवमेंट होगा और आपका एक अच्छा नाम उभर के आएगा मार्केट में।
उसके बाद help student and parents choose acceptable institution. तो यहाँ पे क्या है, अभी यहाँ पे हमें पता चलता है पेरेंट्स को, स्टूडेंट्स को किस तरह से पता चले कि अगर मुझे मेडिकल स्ट्रीम में जाना है तो मेडिकल स्ट्रीम में कौन सा अच्छा कॉलेज है। मुझे ऐसे कैसा पता चलेगा कि अगर मुझे इंजीनियरिंग करनी है तो इंजीनियरिंग करने के लिए मेरे इंडिया में, मेरे देश में, मेरे कंट्री में, है ना, मेरे रीजन में ऐसा कौन सा कॉलेज है जिसको अच्छा रेटिंग मिला है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा या फिर यूजीसी द्वारा, जहां से उसका क्वालिटी, देखो अच्छा रेटिंग मिलना मतलब क्या है, क्वालिटी अच्छा है, और क्वालिटी अगर अच्छा है तो वहाँ पे आपको पढ़ने के लिए आप वहाँ पे पैसे भी वहाँ पे अच्छे से दे सकते हैं। Otherwise why would someone will give you money अगर आप वहाँ पे डिग्री कंप्लीट होने के बाद जॉब भी नहीं देते, है ना। तो ये भी पेरेंट्स और स्टूडेंट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये क्या है, इंपॉर्टेंस है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के हिसाब से देखा जाए तो। और एजुकेशन इंडस्ट्री के बारे में देखा जाए तो उसके कौन से कौन से ऐसे बेनिफिट्स है जो बेनिफिट्स हमें हाईलाइट करना, जो बेनिफिट्स को हमें पढ़ना या फिर मालूम होना बहुत ज़रूरी हो जाता है, जिन बेनिफिट्स को पता होना जरूरी, बहुत ज़रूरी हो जाता है। देखो कैसे, देखो यहाँ पे क्या दिया है, सबसे पहला determining whether the an institution meeting and standard of education. तो आपके एजुकेशन जो आप प्रोवाइड कर रहे हो वो एजुकेशन आपको आप किस तरह से प्रोवाइड करोगे, उसके क्या स्टैंडर्ड्स होंगे। Improving enrolment rate by winning the trust and parents. तो यहाँ पे ट्रस्ट स्टूडेंट्स का और पेरेंट्स का ट्रस्ट गेन करके एनरोलमेंट रेशियो बढ़ाना है, है ना। higher education में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं दस सिर्फ दसवीं तक पढ़ सकते हैं, कुछ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक पढ़ते हैं, जूनियर कॉलेज करते हैं, कुछ डिग्री कॉलेज, कुछ पोस्ट ग्रेजुएट, है ना। तो हमें क्या करना है, higher education में लोगों का एनरोलमेंट रेशियो भी बढ़ाना है। उसके लिए ट्रस्ट गेन करना पड़ेगा। ट्रस्ट गेन करने की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। क्वालिटी को एक्रेडिटेट करने के लिए, वैलिडेट करने के लिए कोई होना चाहिए। तो इंडिया में कौन है, नैक है, राइट। चलो उसके बाद देखते हैं helping employer to determine the program credibility knowledge of level of the student. तो यहाँ पे क्या होता है, अगर मैं आपको कोई कोर्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, अगर मैं आपको कोई कोर्स प्रोवाइड करता हूँ, अगर मैं उससे आपको कोई जो जो भी फीस लेता हूँ, उसके बाद अगर आपको मैं जॉब प्रोवाइड कर देता हूँ, तो ये क्या हो जाता है, आपका वहाँ पे स्किल से डेवलप हो जाता है। और जो जॉब मार्केट में बेचा बैठा हुआ जो भी कंपनी है वो क्या सोचेगा कि इस कॉलेज में अगर इस कोर्स को प्रोवाइड किया गया है तो उस पर्सन के पास जिसने ये कोर्स क्वालिफाई किया है, पास किया है, एग्जामिनेशन दिया है, उसके पास वो पर्टिकुलर जो स्किल सेट है जो उस जॉब मार्केट में रिक्वायर्ड है वो उसके पास होगी। अब ये क्या करती है, कंपनी को भी इंप्रेस करती है, कंपनी को भी इंप्रेस करती है। वो फिर कॉलेजेस के पास जाएंगे, इंस्टीट्यूशंस के पास जाएंगे and they will recruit the people from the colleges itself, right. चलो उसके बाद है enables graduate to appear further for certificate examination. अब यहाँ पे क्या होता है, आप लोगों को पता है बहुत सारे लोग जो है एमबीए करना चाहते हैं, जो इंजीनियरिंग से बैकग्राउंड से है, जो आर्ट्स बैकग्राउंड से है, वो भी एमबीए करना चाहते हैं। क्यों करना चाहते हैं? सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन देना चाहते हैं, क्योंकि दे वांट टू सर्टिफिकेट देना मतलब क्या है, सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन देना मतलब आपके पास वो पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक स्किल सेट है जो मार्केट में रिक्वायर्ड है, जिसमें आप क्वालिफाई हुए हो, राइट। और उससे क्या हो जाता है, आपके जॉब के सैलरी इंक्रीमेंट के, आपके पोजीशन इंक्रीमेंट के, या फिर वहां पे आ, आपके चांसेस वहां पे ज्यादा बढ़ जाते हैं, राइट। प्रमोशन के चांसेस बढ़ जाते हैं, इंक्रीमेंट एंड प्रमोशन के चांसेस वहां पे बढ़ जाते हैं। इसलिए वहां पे आपको आ, ऐसे कॉलेज से डिग्री देनी है, ऐसे कॉलेज से आपको पढ़ना है जहां का जिसका नैक का जो रेटिंग है अच्छा है। After that accelerate the chances of placement in the institution, तो यहाँ पे प्लेसमेंट भी हो सकती है बहुत अच्छे से। और create the goal for self improvement in the education of the institution, ये बेसिकली क्या होता है, ये गोल क्रिएट करता है कि किसी भी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन को, किसी भी पर्टिकुलर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को किस तरह से हम एक आत्मनिर्भर बना सकते हैं, जहां पे हम अच्छा क्वालिटी भी प्रोवाइड करें, बच्चे लोग जो है, स्टूडेंट जो लोग हैं वो अच्छे से सीखे भी, और उसके साथ साथ उनको कुछ स्किल डेवलपमेंट भी हो जाए, और उसके साथ साथ उनका जो है एक ओवरऑल डेवलपमेंट होके they will be ready for the job market, है ना। इसमें तीनों का, चार लोगों का ही क्या है, पूरे एजुकेशन सिस्टम का क्या है बेनिफिट है, कंपनी का भी बेनिफिट है, स्टूडेंट्स का भी बेनिफिट है, पेरेंट्स का है, higher education का है। अगर इन लोग अगर बेनिफिट ले पाते हैं तो जाहिर सी बात है इससे अपने देश को जो है बहुत ही अच्छे तरीके से क्या मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा। अच्छे तरीके से हम रिसर्च कर पाएंगे, अच्छे तरीके से हम पढ़ पाएंगे, दुनिया में जितने भी सारे स्कॉलर्स हैं उनके साथ हम कम्पीट कर पाएंगे, और हम जो है अच्छे स्कॉलर, अच्छे जो कैंडिडेट है, जो एस्पिरेशन जो है वो अच्छे से उभर के आ सकते हैं, राइट गाइज। तो आई होप ये जो नैक का नैक का जो इंपॉर्टेंस है, नैक क्यों होना चाहिए from education point of view, from institution point of view, from company point of view, and last but not the least student point of view, NAAC rating क्यों इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों भी पता चल गया होगा, है ना। तो इसी तरह से फर्दर आपको अगर कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा आपको अवेयर होना है एजुकेशन इंडस्ट्री के साथ, तो आपको जुड़ना है IFAS के साथ। यहाँ पे आपको सारे प्रकार के जो इन्फॉर्मेशन है, एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन, वहाँ पे आपको एक डिटेल वे में प्रोवाइड करी जाएगी, राइट। चलो guys, thank you so much, I hope you will enjoy the session. Thank you.